हेलो एवरीवन, जो बच्चे टीचिंग में इंटरेस्टेड हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। Army Public School की तरफ से वैकेंसी आई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये है आपका आर्मी वेलफेयर एजुकेशन सोसाइटी की, की तरफ से ये निकला है। और वैकेंसी कितनी है, 8700 वैकेंसी है। और ये वैकेंसी सभी लोगों के लिए, देखिए PGT वाले हैं, TGT वाले हैं और PRT जो भी बच्चे हैं या फिर म्यूज़िक टीचर है, हर तरह का एजुकेशन में यहाँ पर जो है वैकेंसी आई है। और आपका जो डेट है ये देख सकते हैं 28 तारीख तक इसका लास्ट डेट है। और मैं इसमें सारी चीज़ों को बात करूँगा कि इसमें salary क्या होती है, इसका मैनेजमेंट क्या होता है और इसका जो यहाँ पर जॉब करना कैसे रहेगा, किनको पढ़ाना होता है, सारी चीज़ों को मैं यहाँ पर डिस्कस करूँगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सारी बातें जो है अभी जो है आर्मी स्कूल रिक्रूटमेंट सन 2022 में रिसेंटली आया हुआ है, ये जनवरी में 7 जनवरी को आया था और लास्ट डेट जो है आपका 28 जनवरी तक है। और ये चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई है। देखिए यहाँ पर आपकी salary क्या रहेगी, आपको क्या क्या पढ़ना है, कैसे कैसे एग्जाम्स होंगे, सभी चीज़ों को हम लोग वन बाय वन करके समझेंगे। देखिए यहाँ पर जो आपको देखना है 8700 सीट है, 7 तारीख को इसका आया था और लास्ट डेट क्या हो जाता है आपका 28 जनवरी है, आपका लास्ट डेट हो जाता है। और वहीं पर आप यहाँ पर देखेंगे, देख सकते हैं कि 28 को पेमेंट आप लास्ट डेट है पेमेंट का भी, और 19 और 20 को का क्या होगा आपका एग्जाम होगा और जो है 10 को ही आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। ये जो वैकेंसी ऑल ओवर इंडिया है और कहाँ कहाँ पर सेंटर है, आपको स्कूल कहाँ दिया जाएगा, वो सारी चीज़ें आगे हम लोग समझते हैं। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन को आप अच्छी तरीके से समझिए, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर बात करें, यहाँ पर देख सकते हैं ये, ये PGT वालों के लिए, PGT वालों के लिए ये रहेगा कि आप पीजी किया हो उसी सब्जेक्ट में, जो सब्जेक्ट आप से भरना चाहते हैं, जो सब्जेक्ट आपने पीजी किया हुआ है उसी सब्जेक्ट से आपने पीजी किया हो, कितने क्या कहते हैं कि 50% मार्क्स से और बीएड भी किया हो, ठीक है। उसके बाद आपका हो जाता है TGT. TGT की बात करें अगर तो ग्रेजुएट ट्रेंड टीचर को होता है ये, तो ये इस, इन, इनके लिए क्या है कि इन्होंने क्या है ग्रेजुएशन किया हो कंसर्न सब्जेक्ट में, उसी सब्जेक्ट में प्लस बीएड भी किया हो कितने 50% मार्क्स से। और उसके अलावा फिर लास्ट में आपका रह जाता है, यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ पर अगर देखेंगे तो PRT, PRT वाले के लिए भी यही रहता है कि आपने बीएड किया हो या डीएलएड किया हो या फिर जेबीटी किया हो और प्लस में जो है आप जेबीटी ये जितने भी कोर्सेज हैं वो कितने 50 क्या कहते हैं परसेंट से किया हो आपने। और उसके बाद अगर हम बात करेंगे यहाँ पर एज रिलैक्सेशन की भी बात की गई है, एज भी यहाँ पर दिया गया, यहाँ पर देख सकते हैं जो लोग, जो बच्चे फ्रेशर हैं उनके वो अंडर 40 होने चाहिए और जो लोग एक्सपीरियंस्ड है वो, अ, क्या कहते हैं 57 तक भी इनको क्या कहते हैं रिलैक्सेशन, रिलैक्सेशन दिया गया है। उसके बाद जो है यहाँ पर अच्छी तरीके से मेंशन कर दिया है, इसको आप अच्छी तरीके से पढ़ लें। PRT जो बच-, बच्चे रहेंगे वो कितने 29 साल अंडर थर्ट-, ट्वेंटी नाइन होना चाहिए, PGT के लिए 36 होना चाहिए और उसके क्या कहते हैं एक्सपीरियंस के लिए जो है एक्सपीरियंस जो बच्चे होंगे वो कहाँ 57 ईयर्स तक ओल्ड हो सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद में हम लोग इसमें देखते हैं कि जॉब अपो-, क्या कहते हैं पोस्टिंग जो है किस तरीके से यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है।
एक सौ सैंतीस Army Public School में आपकी जॉब पोस्टिंग हो सकती है। अब वो जगह कौन-कौन सी है, ठीक है, आपके जो सेंटर्स है वो कहाँ कहाँ पर मेंशन किए गए हैं, यहाँ पर देख सकते हैं आप। देखिए प्रयागराज राज यूपी की बात है, कानपुर है, वो आगरा है, वाराणसी है, है ना। उसके बाद जो है आपका गोरखपुर है, लखनऊ है, मेरठ है, बरेली, नोएडा, दिल्ली, है ना, झांसी, उसके बाद है आपका देहरादून, जयपुर, जबलपुर, है ना, भोपाल, ये सारे जो है क्या कहते हैं कि सें-, सें-, सेंटर है जहाँ पर आपके आप जा कर के पढ़ा सकते हैं, आपको स्कूल मिलेगा। अब जो है दूसरी बात आती है कि आपके एग्ज़ाम किस किस तरीके से लिए जाएंगे, उनको समझना है अच्छे तरीके से। देखिए यहाँ पर दिया है फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपका जो स-, क्या कहते हैं कि एग्ज़ाम होगा वो कैसे होगा, आपका जो है ऑनलाइन टेस्ट होगा। दूसरा आपका इंटरव्यू लिया जाएगा और तीसरा आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से यहाँ पर जो है टीचिंग स्किल पे भी आपका इन-, क्या कहते हैं कि, अ, इंटरव्यू होगा। After the interview teaching skill will be assessed and language teacher may be require to take a written test of essay. अगर आप लैंग्वेज टीचर है, जैसे कि आपने इंग्लिश किया हुआ है, हिंदी का टीचर बनना चाहते हैं, उर्दू का टीचर बनना चाहते हैं, तो आपका क्या है लैंग्वेज का भी एक ऐसे टेस्ट होगा। उसके बाद जो है प-, क्या कहते हैं कि फिफ-, यानी कि पंद्रह पॉइंट्स क्या कहते हैं कि सभी के जो जितने भी होंगे ना वो पंद्रह पंद्रह पॉइंट आपको मिलेंगे। If necessary the selection committee can be take a computer, क्या कहते हैं कि कंपिटेंस टेस्ट, कंप्यूटर का भी टेस्ट आपको हो सकता है, ये भी आपके ध्यान में रहे, ठीक है, अगर उनको लगता है तो, ठीक है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि आपकी जो फ़ी रहेगी वो कितना रहेगा, ये देख सकते हैं। ओबीसी तीन सौ पचासी रुपये आपको देना होगा और किस तरीके से आप पेमेंट करेंगे वो चीज़ भी यहाँ पर देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर बात की गई है कि how to apply for recruitment, ठीक है। तो यहाँ पर सारा मैं चीज़ मेंशन कर दिया कि कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है और किस किस तरीके से जाना है। आप देखिए यहाँ पर जो क्या कहते हैं कि इनका जो ऑफिशियल साइट है, ऑफिशियल साइट पे आप जाएंगे और जाने के बाद में आप क्या करेंगे कि वहाँ पर आपको देखना कि इंपॉर्टेंट लिंक होगा, वहाँ पर जा करके आप सारी चीज़ों पर बहुत आसानी से क्या कर पाएंगे, अप्लाई कर पाएंगे। अब इसमें समझते हैं कि आपकी salary क्या रहेगी। देखिए PRT, TGT और P, P, PGT सभी की salary किस तरह से रहेगी देख सकते हैं। PRT की बात करें तो चौंतीस हज़ार आठ सौ पर मंथ है और ग्रेड पे जो हो जाता है आपका बयालीस सौ है। और उसी तरीके से TGT का चौंतीस हज़ार आठ सौ होता है, लेकिन ग्रेड पे जो उसका बढ़ के हो जाता है छियालीस सौ रुपये। और अगर PGT की बात करें यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की बात करें तो अड़तीस हज़ार आठ सौ पर मंथ होता है, ग्रेड पे यहाँ पर अड़तालीस सौ रुपये हो जाता है। और उसके अलावा अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पर किसको पढ़ाना होता है तो वो होता है जो ऑफिसर्स के बच्चे होते हैं, आर्मी ऑफिसर्स के बच्चे होते हैं, आर्मी वाले यानी कि पुलिस डिपार्टमेंट के जितने भी लोग होते हैं उनके जो बच्चे होते हैं उनको पढ़ाना होता है। और यहाँ के मैनेजमेंट बहुत अच्छा होता है, क्योंकि मेरा खुद अपना एक फ्रेंड पढ़ाता है तो उनको बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ प्रोवाइड किया जाता है। आपको जाने के लिए जो है गाड़ी व्हीकल प्रोवाइड किया जाएगा, आने के लिए भी प्रोवाइड किया जाएगा, हर तरह का डिपार्टमेंट आपको प्रोवाइड किया जाएगा। अब हम लोग समझ लेते हैं कि आपका जो syllabus है, syllabus में क्या-क्या पढ़ना है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
यहाँ पर देखेंगे army public school selection process जो होगा मैंने बता दिया है, ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट होगा आपका, यानी कि कंप्यूटर टेस्ट होगा, इंटरव्यू लिया जाएगा उसके बाद में, और वो जगह भी मैंने बता दिया है कहाँ कहाँ पर इंटरव्यू आपके लिए जाएंगे। और उसके बाद एजुकेशन ऑफ टीचिंग स्किल भी आपसे पूछा जाएगा, यानी कि टीचिंग किस तरह से कराया जाता है वो भी। अब हम syllabus की बात करते हैं, ये देख सकते हैं PRT एग्जाम पैटर्न syllabus की बात करें तो आपको क्या क्या पढ़ना है। इंग्लिश कंप्रहेंशन अच्छे से आना चाहिए, एजुकेशनल कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए, उसके बाद है methodology, general awareness, mental ability आपको होना आना चाहिए। 90 मार्क्स रहेगा और उसके बाद में आपको कितना मिलेगा, 130 मिनट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। अब हम इसमें देखते हैं TGT और PRT की बात करेंगे तो दो भागों में बटा होता है, ठीक है, दो भागों में बटा होता है। पार्ट ए की बात करें तो जनरल अवेयरनेस आपको पढ़ना है, मेंटल एबिलिटी पढ़ना है, और उसके बाद है English comprehension, education concept and methodology, inclusive education और क्या कहते हैं IT, यानी कि आई सी टी जो है आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है। तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़ना है, ठीक है। उसी तरीके से आपका जो है पार्ट बी भी रहेगा, स्पेसिफिक टू सब्जेक्ट, यानी कि जिस सब्जेक्ट से आपने पार्ट बी किया हुआ है, PGT या ग्रेजुएशन जिस सब्जेक्ट से किया है तो वो भी क्या कहते हैं 90 मार्क्स का रहेगा आपका। तो इस तरीके से आपसे पूछे जाएंगे दो भागों में बांट करके। और उसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं नेगेटिव मार्किंग आपके लिए रहेगा, देख सकते हैं। उस यहाँ पर देखिए पार्ट ए पार्ट बी बटा हुआ है, 100 अंक कर दिया जाएगा। उसके बाद प्रत्येक गलत उत्तर के लिए प्रति प्रश्न निर्धारित के लिए जो है आपके नंबर काटे जाएंगे। और आपको अगर पास होना है तो आपको 50% लाना बहुत ज़रूरी है, अनिवार्य है। जनरल अवेयरनेस में क्या क्या पढ़ना है आप यहाँ से सारी चीज़ें देख लेंगे, इनको पढ़ करके जाएंगे और प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस हैं उन्हें भी आप लगाएंगे। मेंटल एबिलिटी syllabus को मेंशन कर दिया है यहाँ पर विभाग ने, आप सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से देख लें, इन्हें आप क्या कहते हैं अच्छे तरीके से क्लियर करें। अगर ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप प्रीवियस ईयर को ज़रूर पढ़ें। इंग्लिश कंप्रहेंशन syllabus की बात करें तो देख सकते हैं हर चीज़ यहाँ पर मैंशन कर दिया विभाग ने। Educational concept and methodology syllabus की बात करें तो nature of child, knowledge of the subject, हर चीज़ों को यहाँ पर मेंशन कर दिया है। सभी चीज़ों को वन बाय वन करके आप अच्छे तरीके से पढ़ें और ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप जो है प्रीवियस ईयर को बहुत अच्छे तरीके से जान लें, देखें, ठीक है। अब देख सकते हैं कि ये सारी चीज़ें जो पहले भी मैंने मेंशन कर दिया कैसे कैसे अंक बांटे जाएंगे वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो ये था आपका कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। किसी तरह की क्वेरीज हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, मैं आपको हर चीज़ों चीज़ें प्रोवाइड कराने की कोशिश करूँगा। Thank you so much video देखने के लिए।